आज हम पहुँचे हैं पुंडरी विधानसभा के हुड्डा कॉलोनी में, जहां कुछ महिलाएं पार्क में बैठ के चर्चा कर रही है। आइए उनसे जानते हैं कि वो किस विषय को लेकर चर्चा कर रही है। जैसे कि आप लोग जानते हैं, सभी को पता है कि कल करवा चौथ का त्यौहार है, शायद उसके उस विषय पे उनकी चर्चाएं चल रही है। और एक त्यौहार 19 तारीख को, 21 तारीख को भी आने वाला है, जिसे चुनावी त्यौहार कह रहे हैं, जहां लोग बढ़ चढ़ कर वोट अपील करेंगे। जाइए, चलो चलते हैं, उनसे पूछते हैं कि किस विषय पे वो चर्चा कर रहे हैं।
आपने नहीं लगवाई मेहंदी?
नमस्कार जी सबको। आज आप यहाँ इकट्ठे होके बैठे हैं तो किस विषय पे आपकी चर्चा चल रही है, थोड़ा बताएंगे? कल करवा चौथ भी है, मेहंदी भी लगी है सबके हाथों में, किस कुछ रह रहे हैं जिन्होंने नहीं लगवाई है। हाँ जी, आप बताएंगे? पहले तो आप सबको बहुत बहुत बधाइयाँ हो करवा चौथ की।
हाँ जी, आपको भी शुभकामनाएं।
जी जी जी।
हाँ जी।
आप बताइए मैडम, कैसी तैयारियां चल रही है आपकी करवा चौथ की?
हाँ जी। बस तैयारी तो यही है जी, दोनों दो दो तैयारियां चल रही हैं अब तो, कुछ इलेक्शन की, ये सब का इंटरेस्ट इसमें है, और कुछ करवा चौथ की।
जी।
हाँ, ज़्यादा करवा चौथ कल को है और इसी के बारे में हम सब बैठे हैं।
अच्छा, इलेक्शन को अच्छा जी।
हाँ जी।
आप हमें ये बताइए, चलो करवा चौथ की तो आप तैयारी कर ही रहे हो, तो चुनावों की तैयारियां किस तरह से कर रहे हो आप?
हाँ जी। चुनावों की यही है जी, हम भी अच्छा नेता चाहते हैं यहाँ पे।
किस तरह का नेता चाहते हो?
नेता तो यही है जी जो हमारे इस पुंडरी का ख्याल रखे, जो सब लोगों का विकास की तरफ देखे और जो इसका विकास करे।
जो अपना विकास करे।
हाँ जी।
आपके यहाँ पे क्या क्या विकास के मुद्दे हैं?
मेन मुद्दा तो बंदर पकड़वाना।
आइए जी, बताइए बताइए बताइए, क्या मुद्दा है आपके यहाँ पे मेन?
सफाई बंदर है और क्या, बंदरों का पकड़वाना।
अच्छा, मतलब बंदर बहुत ज़्यादा है यहाँ पे।
हाँ बहुत ज्यादा है।
चल, आपने कभी इसकी शिकायत नहीं की?
हाँ और पार्क की सफाई, जैसे ये गंदगी है इतनी यहाँ पे, शिकायत बहुत किया है, नगर पालिका में भी किया है, पर यहाँ पर कोई सुनवाई नहीं होती।
जी। क्यों नहीं होती आपकी सुनवाई? क्या कारण है कि सुनवाई नहीं?
बस कोई आता ही नहीं यहाँ पे, कोई सुनने के लिए ही नहीं आता।
अच्छा,
अब हमारा कोई ऐसा ये जैसे वेदपाल भाई सब आएंगे तो ये कुछ करेंगे हमारे लिए।
आपको क्या, आपको ये क्यों लगता है कि वेदपाल भाई साहब आएंगे?
हम सारा दिन इसके साथ ही हैं, हमें विश्वास है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ऐसा
हाँ और क्या, सुबह निकलते हैं घर से और रात को घर पे आते हैं। हाँ हाँ जी हाँ।
आपकी पार्टी से है ये। ठीक है ठीक है। आपके यहाँ के विकास के मुद्दे कौन कौन से हैं? कौन से विकास है जो नहीं हुए?
बस ये सफाइयाँ और ये बंदर मेन तो ये दो ही हैं, क्योंकि बच्चे खेल नहीं पाते यहाँ पे। अगर बच्चों के लिए कहते हैं झुंड का झुंड बंदरों का आ जाता है, कपड़े नहीं सुखा पाते, कोई बाहर चीज़ नहीं रख पाते।
ठीक।
तो ये हाँ
आप खुद आप खुद एक महिलाएं महिला हैं, महिलाओं को लेके क्या कहेंगी आपकी किस तरह की उनकी सुरक्षा होनी चाहिए?
हर एक दृष्टि, सामाजिक दृष्टि से भी, आर्थिक स्थिति से भी, हर एक उससे सारी उससे होनी चाहिए, क्योंकि हर एक उसमें लेवल पे आगे आए।
चलिए, Thank you. आप बताइए माता जी कि आप यहाँ हुड्डा कॉलोनी में रहने वाली हैं।
हाँ जी।
आप बताइए कि यहाँ विकास के क्या कार्य नहीं हुए और कैसे होने चाहिए आगे?
बेटे कुछ नहीं विकास हो रहा यहाँ तो।
क्यों नहीं हो रहा?
आप यहाँ देखने अगर देखे किस तरह चढ़ रहा।
जी।
हाँ और बेटे राशन कार्ड खतर जो से गरीब मारा यहाँ काम करने वाली यहाँ बेचारी उनके राशन कार्ड नहीं का कोठी वाले का तो राशन कार्ड बन रहे और नुका हमारे राशन कार्ड भी कोनी बने हुए।
तो इस मुद्दे को लेके आपने अपने जो मौजूदा विधायक है उनसे कभी बात नहीं करी, ज़िक्र नहीं किया?
बात करी जी कोई सुनवाई नहीं कर रहा।
जी।
आए बार के करा जी यहाँ पुंडरीता अपन तो ठा का निर्दय निर्दलीय न बना दा और वो कुछ नहीं काम कर रहे जी।
जी। तो निर्दलीय उम्मीदवार जब बनता आ रहा है तो वो उसको भी तो जनता ही चुनती है।
सुना तो जनता है जी पर इब लगो सोच विचारा नहीं किसी ना भी जो भाई आ गया हमारा काम कर देगा।
जी।
इब की बार तो जी हम पार्टी के बंदे का वोट देंगे बस।
तो पार्टी के बंदे कौन है ऐसे जिनको आप वोट दोगे?
देखा जी मोदी बड़े बड़े काम कर रहा है।
क्या क्या काम किए मोदी ने?
मोदी ने तो देखो जी गरीबों के तो घर ला दिए और सड़कों के जाल बसवा दिए।
जी। जी।
मोदी ने तो जमी ढूंढे ठहर रखे।
नहीं आ रहे यहाँ के जो प्रत्याशी हैं तो किसको कौन सा किसको बटन दबाओगे?
जो जिसने भी जिसने भी वो भेज जिसने भी वो कमल का फूल देगा भेजेगा हम तो उसे ना वोट देंगे।
हम्म।
हाँ जी।
चलिए आप बताइए आप बताइए कि आपके आपके पुंडरी हलके में कौन कौन से विकास रह रहे हैं?
हाँ सही बात है जी देखो काम।
बढ़िया है भाई सब कुछ अपारी कुछ कहते <laughs> सब बढ़िया है।
क्या सब कुछ अच्छा।
नहीं चलो ठीक है जिसने ठीक लगा।
सब बढ़िया है।
नहीं नहीं सही बात है अगर आपको ठीक है आप बताइए आप बताइए कि कौन से विकास यहाँ पे रहते हैं?
जो आ जाए वही बढ़िया बस।
अभी यहाँ पे काफ़ी सड़कें हैं जो अभी तक बनी नहीं है। पानी है गलियों में ऐसे ही चलता रहता है, उसके ऊपर कोई वो सुनवाई नहीं होती।
हुड्डा कॉलोनी तो पहले ही विकसित नज़र आ रही है ठीक है थोड़ा हम देख रहे हैं कि पार्क को लेके सफ़ाई नहीं है फिर भी कहाँ का एरिया ऐसा है कि जहाँ पे आप चार सड़कें और पानी का ज़िक्र कर रहे हैं?
हाँ विकसित है फिर ये आस पास की कॉलोनी है। हाँ। ये इधर बलकार कॉलोनी है, इसमें सड़कें बिल्कुल नहीं बनी हुई है, बस पत्थर पत्थर पड़ा हुआ है। और इधर की पाई गेट की है, गलियां हैं, उसमें नहीं बिल्कुल भी गली बना रही, इसमें पत्थर डाल देते हैं, कहते हैं अभी नहीं बनती, नेक्स्ट टाइम बनेगी, नेक्स्ट टाइम बनेगी, ऐसे काम होते ही नहीं है।
तो आप किस तरह की सरकार चुनना चाहते हो जिससे आपके काम हो?
हम ऐसी सरकार चुनना चाहते हैं जो अच्छा काम करे, लोगों के बारे में सुने, ना कि अपने बारे में सुने या अपने घर वालों के बारे में सोचे, दूसरों का सुने।
तो ऐसा नेता आपको कौन सा लगता है कि जो आपकी सुने घर वालों की ना सुने? ऐसा अच्छा।
वेदपाल जी है, अच्छे हैं, ईमानदार हैं, बहुत ही अच्छे इंसान हैं। उनके बारे में जितना भी हमने सुना अच्छा ही सुना। लोग कहते हैं कि वो बाहर के हैं, अगर हम बाहर वालों को मौका देंगे तभी तो वो बनेंगे। ये अब तक के तो यहीं के थे सारे M L A, M L A, उन्होंने कितना काम किया है, कुछ काम नहीं किया है।
जी।
हर बार।
आपके आपके 25 सालों से आज़ाद उम्मीदवार बनते आ रहे हैं और विकास के नाम पे देखा जाए तो पुंडरी हल्का बहुत पिछड़ा हुआ है।
हाँ जी, बहुत पिछड़ा हुआ है।
पूरे हरियाणा में ऐसा गांव कहीं देखने को नहीं मिलता जितना ये बहुत पिछड़ा हुआ है। क्या कारण है इसका?
इसका कारण यही है कि लोग जितने भी एमएलए बनते हैं वो सुनवाई नहीं करते, बाहर बाहर की वो करते हैं अपना।
जी।
सड़कें देख लो आप, आपने देखी होंगी, आप भी आते जाते हो, कहीं की सड़कें अच्छी नहीं है, सारी टूटी फूटी हुई है।
जी जी। जी।
पानी सड़कों पे ऐसे ही खड़ा रहता है, ज़रा से भी बारिश हो जाए सड़कों पे कितना पानी आ जाता है, बिल्कुल हद से ज़्यादा पानी आ जाता है।
हम इनसे पूछते हैं मैडम आप
महिलाओं को लेके तो यही बात है कि यहाँ पर सफाई नहीं हो पाती है अच्छी तरह और मेन प्रॉब्लम ये है कि बंदरों बंदरों की प्रॉब्लम है सबसे ज़्यादा, जिसके कारण बच्चे खेल नहीं पाते, महिलाएँ भी सैर वॉक के लिए जाती हैं पर मॉर्निंग में भी नहीं जा पाती इसी कारण और इवनिंग में भी नहीं जा पाती। मेन तो
तो किस तरह की सरकार आनी चाहिए, आपका क्या मानना है?
ऐसी सरकार आए जो सबकी सुने भी, अपनी भी कुछ उनकी भी हम सुने और वो हमारी सुने। कुछ
तो क्या लगता है कि ऐसा क, किसका दाव पेच यहाँ पे भारी रहेगा?
मोदी जी का।
मोदी जी का। आंटी आप हमें बताइए कि आपको कैस कैसा नेता चाहिए?
हमें सक्षम नेता चाहिए जो एकदम से आकर यूँ पता लगे कि हाँ कोई नेता बन के आया है।
जी।
सिलेक्ट अभी तक ये निर्दलीय इनकी नहीं चलती ना सुना सरकार में सुनवाई होती इनकी तो।
जी।
ये तो यूँ है बस नाम मात्र के एमएलए बनकर बैठ गए।
ठीक।
उनका भी कोई कसूर नहीं हम कहेंगे लेकिन उनकी चलती नहीं पूर्ण रूप से।
जी। ऐसा क्यों लगता है कि चलती नहीं है? क्योंकि आज़ाद उम्मीदवार जनता अपनी मर्ज़ी से चुना
पता जो, जो सेंटर में गवर्नमेंट जो ये एक मेन फैक्टर है जो फैक्टर इसमें सेंटर में सरकार होती है ना गवर्नमेंट होती है उसका ही थोड़ा सा इम्प्रेस प्रभाव रहता है नीचे स्टेट्स में राज्यों में भी।
जी जी। तो फ़िलहाल फ़िलहाल आंटी फ़िलहाल जो सेंटर में सेंटर में
ये जैसे पूंडरी है कुछ बन जाना चाहिए था इसको तो तहसील के करीब आ गया था लेकिन इन्हें इंडिपेंडेंट से चुन चुन के लोगों ने इसका बट्टा गोल कर दिया पूंडरी का बिल्कुल।
अच्छा तो आप क्या चाहते हो कि आपको
अब हम चाहते हैं कि पूंडरी का विकास हो कोई अच्छे दर्जे पे आए पूंडरी क्या कस्बा ही रह गया ये कितने साल जब से हम पैदा हुए हम तब से यही देख रहे हैं।
हाँ। तो इस इस बार तो सरकार ने टिकट दे के कुछ उम्मीदवारों को उतारा है तो उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखो हम उन पे विश्वास कर रहे हैं करेंगे देंगे वोट।
जी।
अब देखते हैं वो कितना विकास करेंगे है ना?
जी।
ये उम्मीद से इसी से यही उम्मीद लेके चले हैं हम हमें विकास चाहिए पुंडरी में। ग्राउंड देखना हुड्डा है कहने में विकसित है। इतनी इतने पैसे भरकर यहाँ हुड्डा में इतने मकान लोगों ने बनाए हैं। देखो हालात देखो आप बच्चा खेल नहीं सकता यहाँ पे। हम जैसे आए बाहर निकले तो पाँव में मोच आ जाती है तुरंत ही।
हमने भी पूरे पुंडरी गांव के आसपास के हलकों का दौरा किया है जहां पे विकास के नाम पे कोई विकास नहीं है।
कुछ भी चीज़ नहीं है कोई भी चीज़
और ये कहाँ मतलब ऐसे कहाँ कोई कारण रहा?
नहीं। एमएलए तक।
जी।
अब आगे कुछ भी नहीं हो रहा क्या करें फिर? कोई सुनवाई नहीं बंदरों ने कितने साल से कितने साल से लगे हुए हैं बंदरों के। बच्चे नहीं बाहर निकल सकते कपड़े नहीं हम सुखा सकते। कभी पीछे से कपड़े पकड़ लेते हैं खड़े खड़ों के कभी कुछ कभी कुछ नुकसान ही है इनका।
आपके यहाँ सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम बंदरों की है।
बंदरों की है सफ़ाई की है तो बाकी लेडीज़ के मामले में ये बोलूँगी मैं पूंडरी में कोई ऐसी इतनी वो नहीं है कि कोई सुरक्षित ना हो बस।
मतलब सभी महिलाएं सुरक्षित है।
सुरक्षित है हमें आज तक मैं तो यहाँ की जन्मी हुई हूँ मुझे नहीं लगा ऐसा कहीं कभी भी अभी तक। आगे कुछ हो जाए तो हमें पता नहीं इस समय तक हम सुरक्षित हैं बिल्कुल।
आप कुछ कहेंगे आंटी?
नहीं कह दिया।
अच्छा ठीक है।
नाम है आपका?
मेरा नाम बबीता सिंगला है।
कहाँ से हो?
मैं पुंडरी से ही हूँ, यहाँ हुड्डा में से ही हूँ। मैं पहले एक्सएमसी रह चुकी हूँ।
जी, क्या बताना चाहेंगे? अच्छा, क्या बताएँगे कि आपके यहाँ के इलाके में क्या क्या
यहाँ की मेन समस्या जो है आवारा पशुओं की, बंदरों की, और बच्चे जो हैं सुरक्षित नहीं है किसी भी मामले में।
जी।
अब बच्चे बाहर खेलते हैं, साथ ही बंदर आ जाते हैं, कितने बच, कितनों को काट चुके हैं। इसकी शिकायत हम नगर पालिका में भी कर चुके हैं, लेकिन वहाँ कोई सुनवाई नहीं होती।
क्या कारण रहा कि आप लोगों की सुनवाई वहाँ नहीं हो पा रही है?
मतलब जिसकी मेजोरिटी है सुनवाई तो उनकी होती है, जिनकी मेजोरिटी नहीं है उनकी कोई सुनवाई नहीं है।
यहाँ पाँच मतलब पाँच प्लान से लगातार निर्दलीय उम्मीदवार बनते आ रहे हैं, तो जनता उसी उम्मीदवार को चुनती है जो उनके हकों की बात ऊपर तक पहुंचाए। तो
वोट बिकाऊ है,
अच्छा,
जब तक वोट बिकती रहेंगी कोई ढंग का नेता नहीं आएगा। जब वोट बिकनी बंद हो जाएंगी तभी ढंग का नेता आएगा।
तो इस बार क्या लगता है आपको, कौन यहाँ पे नंबर वन पे चल रहा है? कौन कौन सी सरकार आएगी?
हम तो कहते हैं कि मोदी जी को बनाओ और सबसे बेस्ट है, मोदी जी को बनाओ तो गवर्नमेंट उनकी आएगी कम।
आप मोदी आप मो, मोदी मोदी सरकार को ही क्यों लाना चाहते हो? क्या कार्य किया मोदी सरकार ने?
मोदी सरकार ने तो पूरा देश ही सुधार दिया।
सुधार तो बहुत कर दिया है इन्होंने।
क्या किया है ऐसा जिससे?
जो ये जीएसटी बिल लेके आए हैं, सबसे बेस्ट तो ये है व्यापारियों में।
जी। अच्छा।
गरीबों को मकान दिए हैं।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सबसे बड़ा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ।
जी।
सफाई अभियान है, सड़कों का जाल है, जो
योगदान मोदी जी का है।
योगदान है मोदी जी का।
आप खुश हैं मोदी जी की नीतियों को लेके?
हाँ जी, बिल्कुल खुश हैं।
तो मतलब आप लोग सब चाहते हैं कि भाजपा सरकार ही आए।
भाजपा ही आए
भाजपा सरकार ही आए।
जी।
और भाजपा ही बने।
ओके, thank you.
बंदरों का जो मेन प्रॉब्लम है तो यहाँ जो भी बनता है कोई कुछ नहीं करता, करता ही नहीं कोई, तो सब कहते तो हैं।
क्यों नहीं करते? आप लोग करवाते नहीं हो। आप लोग करवाते नहीं हो।
अब सड़कें बन रही हैं, सड़कों पे पानी इतना इतना खड़ा होता है कि निकलने बढ़ने पे भी मुसीबत होती है बहुत।
सीवरेज समस्या है सबसे बड़ी हुडा में।
तो अब अब आपके यहाँ तो अब तो टिकट अब तो टिकट देके सरकार ने कुछ कैंडिडेट उतारे हैं, तो उनमें से क्या लगता है कि कौन सबसे नंबर वन पे आएगा और कौन यहाँ से जीत हासिल करके जाएगा?
तो कहते हैं तो कोई कर तो कुछ नहीं रहा ना। जी तो देखो बीजेपी की लगती है अभी।
विश्वास तो देखो, हाँ जी, विश्वास भी है।
हाँ, विश्वास तो है ही है।
विश्वास भी है।
हाँ,
उनका जो नारा है सबका साथ सबका विकास और अब सबका विश्वास।
यही अभी करेगा कुछ ना कुछ भाई, हुड्डा का सुधार करेगा।
चलिए,
देखो हुड्डा में देखने से कोई आता है तो शर्म आती है बड़ी बारी।
बिल्कुल आती है जी, बिल्कुल।
ये क्या हाल है, पार्क है ये, कोई बच्चा खेल सकता नहीं, कोई हम लोग बैठ सकते नहीं यहाँ, तो
ठीक।
सड़कों में भी पाइपें डाल दी हैं लेकिन उसका कोई हॉल नहीं बनाया गया कि
फैसिलिटी तो कोई नहीं है।
कहाँ से?
पुंडरी यहीं से ही है, हुड्डा से ही है।
अ, क्या बताएंगे कि क्या विकास नहीं हो पाया यहाँ?
अभी कुछ समय पहले यहाँ पे ये ब्लॉक्स लगाई गई थी पूरी हुड्डा में। ब्लॉक्स लगाने से ये है कि अ, साफ तो हुई है सड़कें पहले से, क्योंकि पहले खड्डे थे, लेकिन यहाँ पे ब्लॉक्स के अंदर पाइपें डाल दी गई हैं कि अगर बारिश आएगी, बारिश का पानी जैसे लेडीज़ घर के बाहर रैंप धोती हैं तो उनका पानी वो खड़ा नहीं होगा सड़कों पे। लेकिन उनका पाइप डालने के बाद उनका कोई मेन होल नहीं बनाया गया है जहाँ जहाँ पे जो पानी है वो एकत्रित हो सके, ठीक है, वो एज इट इज़ ऐसे ही रखा हुआ है। और हाँ, लेकिन ये नहीं है कि और यहाँ पे जैसे बंदर भी हैं जो उनका बहुत नुकसान करते हैं, वो कपड़े उठा के ले जाते हैं
आपके यहाँ पानी की समस्या बड़ी है।
जी, हमें तो ये चाहिए।
बच्चे ये है।
हमारे तो यही है जी जो पार्टी का टिकट जिन्ना मिले है वही विकास कर दे हमारा तो इस हुड्डा का।
तो टिकट किसको मिला है? कि कौन?
है टिकट टिकट वेद प्रकाश जी वेदपाल जी आए हैं जी उनको टिकट बीजेपी को बीजेपी की तरफ से।
जी। ठीक।
हम तो चाहते हैं जी वो इस पुंडरी का विकास करे।
ठीक है।
हाँ जी।
तैयारी कर रही थी, साथ साथ ही उनकी बातें चुनाव को लेकर भी चल रही थी, जिन्होंने कहा कि यहाँ पे बहुत सारी समस्याएं हैं, खासकर उनकी पानी और सफाई को लेकर और बंदरों की सबसे बड़ी समस्या है। इनके निर्दलीय विधायक जो रहे हैं, मौजूदा विधायक है, उन्होंने अभी तक कोई इस पे कार्रवाई नहीं की, जबकि इनकी शिकायत कई बार जा चुकी है। अब इनका कहना है कि ऐसी सरकार चाहते हैं जो उनकी सुने, इनको अपना माने, अपना जैसे समझे। मैं सुदेश धानी अपने कैमरामैन हर्ष के साथ, धन्यवाद।